इंटरव्यू के लिए कैसे प्रिपेयर करना चाहिए? क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है ना, कई के मार्क्स बहुत अच्छे रहते हैं पर वो इंटरव्यू में फोर्टी फिफ्टी मार्क्स आ जाते हैं, ऐसे में छट जाते हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ तो प्रॉब्लम हो जाता है। इंटरव्यू आपका इनर व्यू है, आप अंदर से जो हो वही दिखाना है, और उसमें कोई भी शोबाजी नहीं करनी है। आप जैसे हो बस वैसे दिखाओ, और उनमें उनको ना वो एक ऑफिसर वाला एटीट्यूड दिखना चाहिए जो इंटरव्यूअर होते हैं उनको। ठीक, आप नहीं आती कोई चीज़ ना या भूल गए हो, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल सकते हो मुझे नहीं याद है, नहीं आता, मैंने नहीं सुना है, नहीं पढ़ा है, बजाय इसके कि आप ब्लफ करो कि अरे नहीं यार मुझे तो आंसर करना ही पड़ेगा, क्योंकि आंसर करने का आपको मौका दो बार दे चुके हैं ना वो लोग फेंकने के लिए। ठीक है, प्री में भी तुक्का मार सकते हो, मेंस में भी नहीं आता है तो एक दो लाइन लिख सकते हो।
हम्म।
तो वो चीज़ें इसमें ना करें, और जो आप असल में है वही चीज़ दिखाएं, तो इससे ही वो इम्प्रेस होते हैं। और इंटरव्यू बहुत क्रूशियल हो गया है, क्योंकि 130 मार्क्स से लेके पिछले बार तो 35 भी मिला हुआ था, तो 35 नहीं से 50-60 मार्क्स लेके चलिए, तो वो लगभग 70-80 नंबर का जो गैप है वो रिजल्ट को बहुत अच्छे तरीके से इफेक्ट कर सकता है। तो इसलिए आप अच्छे से प्रिपेयर करिए। इंटरव्यू में बस आप अपने बारे में जानिए, आपका नाम, एक ट्री बना लीजिए। हम लोग जब तैयारी कर रहे थे तो एक सर ने हमें बताया था कि एक ट्री बना लीजिए। जैसे पहले आपका नाम, नाम का अर्थ क्या है, ठीक, इस नाम के कौन-कौन व्यक्तित्व हैं, दो तीन पर्सनालिटीज़ के नाम याद रख लीजिए। फिर वो लोग किस फील्ड में हैं, उस फील्ड में और कुछ स्पेशल है क्या, या कोई स्पेशल उनका कंट्रीब्यूशन है क्या, तो नाम पे हो गया। ये क्वेश्चन पूछते ही हैं, एक नॉर्मल क्वेश्चन है। फिर दूसरा, आप कहाँ से हैं, आपका नेटिव प्लेस। फिर उसके बारे में, जैसे मैं भिलाई से हूँ तो ऑब्वियसली क्वेश्चन है कि भिलाई स्टील प्लांट पूछेगा ही पूछेगा, भिलाई का एजुकेशन हब बोलते हैं ये पूछेगा, और भी कुछ यूनिक चीज़ें हैं भिलाई का, कुछ आर्ट कल्चर स्पोर्ट्स के बारे में तो वो पूछेगा, या मेरे गृह जिले के बारे में पूछेगा। फिर वहाँ कुछ मिनरल्स मिलता है, हर चीज़ उसका एकदम अच्छे से पुख्ता बना लीजिए। फिर आप किसी कॉलेज से पढ़े हैं तो वो पूछेंगे, ठीक, तो कॉलेज की हिस्ट्री, वहाँ से नोटेबल, नोटेबल एलुमनाई कोई है या और कुछ स्पेशल करंट अफेयर्स ये पूछेंगे। अगर आप कहीं पे जॉब किए हुए हैं तो जॉब से रिलेटेड पूछेंगे। तो पूछ क्या रहा है वही, और मेनली आंसर ना उन्हीं चीज़ों पे ही देना है और उसी से ही नंबर मिलेंगे। और जो सोचते हैं कि मैं वो राजा का नाम याद करके जाऊँगा इंटरव्यू में, उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जो उसके अलावा जो आप खुद हैं उसको कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं, ये चीज़ डिपेंड करता है, और किस कॉन्फिडेंस से आप आंसर दे रहे हैं। माथे पे शिकन नहीं आना चाहिए और पसीना पसीना नहीं होना है। कॉन्फिडेंस से नहीं बोलिए, क्योंकि कई लोग नहीं बोल बोल के भी अच्छे मार्क्स अचीव किए हैं। मैंने सुना है कि जैसे 10 क्वेश्चन टोटल मान लो पूछे हों, मैंने ऐसे ही बता रहा है, बताया उन्होंने, तो उसमें से उन्होंने 5-6 क्वेश्चन में तो नहीं ही बोल दिया, सिर्फ 3-4 क्वेश्चन ही अच्छे से बताया, तो वो लोग इंटरव्यू टॉपर भी रहे हैं। तो इसलिए नहीं कभी कॉन्फिडेंस होना चाहिए, रूड नहीं होना चाहिए कि सॉरी सर मैंने नहीं पढ़ा है या मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, पार्डन सर, इस तरीके से आप पोलाइटली मना कर सकते हैं। हाँ, आपको सफिशेंट मौका देंगे कि आप कुछ तो बोलें, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि दसों के दसों क्वेश्चन में आप नहीं आता बोलते हैं। <laughs> कुछ बोलिए, अपने आप को प्रेजेंट करिए, क्योंकि यही मौका है। और इंटरव्यू तक आपके पास एक अच्छे लोगों का बैकग्राउंड वाले जो रहते हैं, जिन लोग पहले से इंटरव्यू दे चुके हैं, कुछ सेलेक्टेड लोग, ये सब आपको मिल जाते हैं तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाती है। एक अच्छा सर्कल मिलता है आपको इंटरव्यू की तैयारी के लिए। डेफिनेटली चाहे आप बिलासपुर में रहें, रायपुर में रहें, अन्य किसी शहर में रहें, आप सोशल मीडिया से भी सब लोग जुड़े हुए हैं। मॉक इंटरव्यू ज़रूर दीजिए, मॉक इंटरव्यू में आपको बहुत फ़ायदा होगा। बस यही है मेरा टिप इंटरव्यू के लिए।
बहुत अच्छा डिटेल।